आज का ये सबसे बड़ा सवाल है कि क्या राहुल गांधी कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में उतरेंगे और पार्टी की कमान संभालेंगे या नहीं। हाल ही में राहुल गांधी ने सोशल मीडिया पर अपनी एक तस्वीर शेयर की है, जिसमें वो केरल में नाव चलाते हुए नजर आ रहे हैं और उनके हाथ में पतवार है। इसके साथ ही उन्होंने कैप्शन में लिखा है, जब नाव बीच मझधार में फंस जाए तब पतवार अपने हाथ में लेनी ही पड़ती है। न रुकेंगे न झुकेंगे, भारत जोड़ेंगे। आपको बता दें, उनके इस कैप्शन को कांग्रेस के हालात और उनके अध्यक्ष बनने के संकेत के तौर पर देखा जा रहा है। हालांकि अब तक वह अध्यक्ष बनने से इनकार ही करते आए हैं, जबकि कांग्रेस में लगातार यह मांग उठती रही है कि वही नेतृत्व करे। भारत जोड़ो यात्रा पर निकले राहुल गांधी ने पिछले दिनों अध्यक्ष से जुड़े सवाल को लेकर कहा था कि समय आने पर ही पता चलेगा कि कौन अध्यक्ष बनेगा। तमिलनाडु, गुजरात, पंजाब, उड़ीसा, जम्मू कश्मीर, बिहार समेत कई राज्यों में कांग्रेस यूनिटों ने प्रस्ताव पारित कर राहुल गांधी से मांग की है कि वे पद को संभालें। चर्चाएं इस बात को लेकर भी हैं कि अध्यक्ष पद के चुनाव में गांधी परिवार के समर्थन से अशोक गहलोत उतर सकते हैं और उन्हें शशि थरूर से चुनौती मिल सकती है। हालांकि राहुल गांधी अगर खुद मैदान में उतरे तो फिर स्थिति बदल सकती है और नतीजे एक तरफा हो सकते हैं। अब बात करें कांग्रेस अध्यक्ष के चुनने की प्रक्रिया की, तो पार्टी में चुनाव के लिए 24 सितंबर से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो रही है, जो 30 सितंबर तक चलेगी। इसके बाद 17 अक्टूबर को अध्यक्ष पद के लिए मतदान होगा और 19 अक्टूबर को नतीजे घोषित किए जाएंगे। खास बात यह है कि कांग्रेस ने लंबे समय बाद कांग्रेस वर्किंग कमेटी यानी सीडब्ल्यूसी में भी चुनाव का ऐलान कर दिया है।